नमस्कार लोकमत फेस्बुक लाइब में आपका स्वागत है महराश्ट में पिछले एक हफ़ते से चला रहा किसानों का आंदोलन किसानों की आग सरकार से बात चीत हुई थी उसके बाद आंदोलन खत्म होने की खबरे आ रही है मुंबई में हजारों किसान 35,000 से भी जादा संख्या बताई जा रही थी किसानों की मराटवाड़ा शेत्र से किसान पहुंचे थे और अपनी मांगों को लेकर प्रेदर्शन कर रहे थे और आज उनका विधान सभा को घिराओ करने का भी उनका उन्होंने ऐलान किया था लेकिन सरकार से बाचीत के बाद ऐसी खबरे आ रही है कि उनका उन्होंने अपना अंदोलन वापस ले लिया है मिरसाता आदित है आदित क्या है ? इस पर ताजा अपडेट क्या किसानों ने अंदोलन वापस ले लिया है ? पुलन चली रहा था, बीजेपी को भी जल्दी मची होई थी, कि वो क्यों दुश्मनी मोल ले रही है, किसानों का वोट आधार होता है, तो वो भी नहीं चाहती थी कि किसी भी तरीके की वो दुश्मनी मोल ले, इसके लिए कली से रुख नरम था, केंद्री मंत्री है, किरी र ऐसे सरेंडर करी रही थी, आज विधान सभा का घिराओ किया जाना था, किसान बड़ी संखा में पहुंच गये थे, आजाद मैदान करीब 35,000 किसान थे, लेकिन सरकार ने उनको मिलने के लिए बुलाया, कि घिराओ करने से पहले हम लोग बात करते हैं, और वहां 12 सदस्थी प्रतिनिजी मंडल गया किसानों का, और उनकी करीब 12 मांगें थी, करीब क्या 12 मांगें ही थी हमारी जो बात हुई आखिल भारती किसान सभा के अध्यक्ष अशोग धावले से, तो उनकी 12 मांगे थी, उनको उमीद थी कि इन मांगों पे वो किसी भी मांग पे, किसी भी तर गया कि यह लड़ाई यारपार की लड़ाई है, और इस लड़ाई को अंतिम अंजाम तक पहुंचाये बिना अपनी सारी मांगों पर, समर्थन लिये बिना सरकार का मुहर लगाये बिना या लिखी ताषवाशन के बिना हम यहां से वापस नहीं जाने वाले हैं, तो जा रहा है कि सरकार अधिकान शमांगों पे किसानों का समर्थन कर रही है, तो देखते हैं अभी क्या पुष्ट खबरे आती हैं, तो पुष्ट खबरे यहाँ पर अभी सामने नहीं आई हैं, लेकिन जिस तरीके की तीन घंटे लगातार बैठक चली किसानों की सरकार के प् कटा होने दिया, जब माननी थी मांगे तो इतना बवाल क्यों मचाया? जो भी उनके पास था, ओड के उन्होंने रात गुजारी, इसी तरीके से 6 दिन का उनका सफर रहा, करीब 10,000 लोग वहां से चले थे, जुड़ते जुड़ते करीब जब मुंबई की सीमा में दाखिल हुए यह लोग किसान और आदिवासी, आदिवासी मैं इसलिए जोड़ और जो सोशल मीडिया पे धिर सारी हमने तस्वीरें देखी हैं, उनके पैर फटे हुए एकदम, और ऐसे आंदोलनों में जब आप डेली 30 किलो मीटर, 40 किलो मीटर का सफर तेगरते हैं, तो आपके खाने पीने का बहुत सही इंतजाम नहीं हो पाता है, उसमें महिलाएं हैं उसमें युवा भी हैं, बच्चे भी हैं, बुजूर्ग भी हैं, किसी तरीके से उन्होंने 200 किलो मीटर की यात्रा पूरी की अपनी मांगों को लेकर, और उसके बात कह दिया गया, सरकार कह रही है, या अभी आंदोलन अगर खतम कर दिया जाता है, तो यह सवाल बहुत किसानों का अंदोलन शुरू हुआ था, उस वक्त भी धेर सारे ऐसे जतन किये गए, किसान दूद लेके आते थे, और बहा देते सड़कों पर, सब्जियां लेके आते थे, फेंक देते थे, ऐसे धेर सारे प्रतिरोध किये गए, तो उसके बाद सरकार ने एक फैसला किया कि जो किसान है, उनका 34,000 करोड का करज माफ कर दिया जाएगा, 34,000 करोड करज माफी से करीब 89,89,000 किसानों को फाइदा पहुशना था, साल भर लगभग भी इतने वाला है, किसानों का रोश इसी में और जादा है, उनका कहना है कि जब ये वादा किया गया था, तो फिर इसा नहीं है, लेकिन उनने वादा कर लिया था, तो किसानों में यही रोश है कि हम, और मराठ वाडा में क्या हुआ कि मानसून भी बहुत अच्छा नहीं था इस बार, थंडी भी कम पड़ी है, तो हो सकता है, गर्मी भी जादा पड़े, तो फसल इस बार वैसे भी फिर अ नहीं हो रहा है, भरोसा नहीं हो रहा है कि किसान ऐसे मौखिक आश्वासन से मानने वाले हैं, वो बी जेपी सरकार को लिखित में कोई ठोस घोशना करनी होगी या कोई ठोस कदम उठाना होगा, उसके बाद ही किसान यह अंदोलन वापस लेंगे, पहले भी धोका खा चुक आपने बताई उसके लिए जो पिछले साल सरकार ने किया क्या कदम उठा है, वो बताई, आदिवासी इस आंदोलन में बढ़ चड़ कर उनोंने हिस्सा लिया, उनकी क्या मांगे थी, वो किस लिए, क्या वो सरकार से चाहते थे, किस लिए वो इस आंदोलन से जोड़े थे? आदिवासी जो है वो बड़ी संख्या में, सरकार भी यह कह रही है, जो ऑफिशली एक मंत्री ने बयान दिया कि चार पांस सो किसान है, छे सात हजार आदिवासी हैं, सिर्फ इतने ही है, लेकिन जब आप तस्वीरें देखते हैं, तो ये छे सात हजार नहीं है, करीब पच 2006 में एक एक पास हुआ था, UPA की सरकार में, फॉरेस्ट राइट्स एक्ट, ये एक्ट बनाया गया था, आदिवासीयों को और किसानों को जो उन्हीं जंगल की जमीन पर आश्रित हैं, उनको उनका जमीन का अधिकार वापस देने के लिए, 2008 में इस एक्ट को लागू किया गया, करीब 12 साल का वक्त गुजर चुका है, लेकिन इसको प्रभावी तरीके से अभी तक इंप्लिमेंट नहीं किया जा सका, अभी भी आदिवासी अपनी जमीन को लेकर, अपने अधिकार को लेकर संघर्ष कर रहे हैं, और वही गुस्सा था उनका, उनका यही गुस्सा ह जो निकल के सामने आ रहा है, उनको घर छोड़ने पर मजबूर कर दिया है, और वह यहां आए हैं, तो जहां आदिवासी किसानों की प्रमुख मांग कर्जमाफी नहीं है, उनकी प्रमुख मांग है कि उनको उनकी जमीन दे दी जाए, जहां से उनके पुर्खे 70-80-100 साल से खेती कर रहे हैं, क्या हुआ था कि भारत में अंग्रेजों का साशन बहुत लंबे समय तक रहा है, और बहुत क्रूर शासन माना जाता है, तीन शताबदी तक वो चला था, 1850 में अंग्रेजों ने एक लौ पास किया था, जिसके बाद से आदिवासियों की जमीन थी, उसको सरकार ने अपने अधीन कर लिया था, और उनके जो अधिकार थे, उनको सबको सस्पेंट कर दिया था, उनको उसको अंदेखी की थी, 1947 में आजादी मिली, उसके बाद भी सरकार का जो नजरिया था, आदिवासियों की जमीन के प्रती, वो बहुत ज़्यादा बदला नहीं, इसके लिए लंबे आंदोलन चले, देर सारे प्रदरशन किये गए, उसके बाद मजबूर होकर 2006 में सरकार को एक एक्ट पास करना पड़ा था, लेकिन फिर भी एक्ट बनने के बाद भी अभी जमीन पर वन विभाग का ही कबजा है, जादा तर जमीन पर कुछ जगों पर मि महाराष्ट में जिला है, गढची रौली करके वहां के 66% आदिवासियों को मिल गई है उनकी जमीन, और कुछ जिलों बहुत पीछे हुए, करीब 20 जिलों में तो अभी तक एक भी व्यक्ति को नहीं मिली है, उसका इंप्लिमेंटेशन नहीं हो चुगा है, तो महाराष्ट क प्रावधान है, उसके पीछे कारण ये है कि जो तै करते हैं, कि ये आदिवासी वहीं का निवासी है या नहीं, उस एक्ट के दो प्रावधान है, पहला प्रावधान ये है कि आप को आप पूरी तरीके से उस जमीन पर ही निर्भर होने चाहिए, जो जमीन आप खेती कर र तो यह बहुत बड़ा रोडा है और इसी वजह से इंप्लिमेंट बहुत अच्छी तरीके से नहीं हो पा रहा है आदिवासी कह रहे हैं अब पहले तो यह बहुत पिश्रे हुए थे कुछ पता नहीं था इनको धीरे धीरे चेतना जगी तो यह जागरूख हो रहे हैं तो इसी वजह से गरों से निकले कि अब यही एक तरीका है अपनी माँगे मनवाने का और यह मुंबई की सड़कों पर और आजाद मैदान तक और हो सकता है अगर माँगे ना मानी गई और इसको पूरी तरीके से जल्दी से जल्दी प्रभावी तरीके से लागू ना किया गया जो Forest Rights Act 2006 से इसको ना लागू किया गया, तो यह जल्दी वापस आने वाले नहीं है, कल एक लोगों से बात हो रही थी, मेरा एक दोस्त वहाँ कवर करने गया था, सुमय्या मैदान में रैली कवर करने गया था, तो एक किसान से उसने पूछा कि दादा जो है, आपको डर नहीं सरकार लगातार आश्वासन देती रही है کिसानों को, पिछले साल भी किसान मधिपरदेश में, उसके बाद माहराश्ट में लगातार आंदोलन पे उतरे थे, लेकिन सिर्फ और सिर्फ उन्हें आश्वासन ही मिला, और इस बार तो किसानों के साथ, आदिवासी भी उनके अ देखा किसानों का जो आंदोलन था उसमें NCP ने भी अपना समर्थन दे दिया, शुसेना भी आ गई, मंसे भी आव गई, आम आदमी पार्टी भी आ गई, तो कहीं न कहीं बीजेपी पर भी यह दबाव था कि वो जल से जल किसानों की बात सुनें? जबरदस्ट दबाव था, जिस तरह से अभी बात बने थे कि अगर नहीं वो मांगे मानते हैं तो किसान वहां जमे रहेंगे, 30,000 नंबर चोटे नहीं होते, एक विधान सभा को अगर 30,000 लोग घेर के बैठेंगे तो वह अपने तरह का एक दबाव है, और इसमें खास बात य है योगेश कि जो योगदान है किसानों का हमारे GDP में, उसको देखना पड़ेगा, जब एक तरफ हम बात करते हैं कि हमारे देश की अर्थ विवस्था कैसे जा रही है, उसमें हम आस्रित होते हैं किसानों पे, फिर हम उन्हीं के अंदेखी करते हैं, हम बजट में बड़ी- किसानों के का रिकार्ट का निकाल के देखेंगे, तो बुंदेल खंड में जिस तरह से, यह बात केवल अभी महाराँ जर्कार की नहीं है, यह उसमें उस से और पहले से किसानों का अन्दूलन चल रहा था, किसान दिली आये उन्होंने पिशाब पिया अगर आपको याद हो तो पिशाब पिया बावजूद इसके हाँ उनकी सुभाई ने पिशाब पिया गुंदेल घंड में मरने की लंबी लंबी घटनाय आती थी दुर्भागे से उसे हम लोग भी कबर नहीं करते थे मीडिया में उनकी अंदेखी की गई सरकार में उनकी अंदेखी की गई तब जाकर कि किसानों ने फाइनली ये कदम उठाया है जिसका अब कुछ सकारात्मक परिवर्थन होगा आगे आने वाले दिनों में यसी उमीद की जाती है तो किसान जो लगातार आंदोलन कर रहे हैं सडकों पर है उसे यहीं उमीद की जा सकती है दो ही तरह की चीजें दो ही तरह के आश्वासन मिलते हैं एक वादा खिलाफी और अंदेखी किसानों का मामला जब भी सामने आता है यही दो चीज़े उभर कर सामने आती हैं सरकार अपने तरब से सरकार ने भी अपना रुक नरम कर लिया है और कई न कई सरकार पर ये दबाओ भी था क्योंकि तमाम राजनीतिक दल किसानों के समर्थन में उतर गए थे